इस सवाल में क्या दिया है आपको, AB is parallel to CD। ये जो AB लाइन है ये CD के पैरेलल है, ठीक है। आपने एक्स ओ वाई एंगल निकालना है, you have to find this angle, ये एंगल निकालना है आपने, X O Y, X O Y निकालना है एंगल एक्स ओ वाई। मैंने हाईलाइट भी किया है, ये एंगल निकालना है, दिस सपोज ये एक्स है, 90 degree, 20 degree, 30 degree, not clear, 90 degree, okay. अच्छा, थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन करूंगा मैं, थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन, एक और पैरेलल लाइन खींचूंगा which is, which will be parallel to A B as well as C D। एक पैरेलल लाइन खींचूंगा, देखो इस तरीके से, और ये जो एक्स एंगल है ये इसको दो हिस्सों में डिवाइड करेगी, ठीक है। आप सपोज ये लाइन है पी क्यू लाइन है, ये पी क्यू लाइन, ठीक है, suppose this is a P Q line. अब यहाँ फोकस करो, आप इस एंगल पे फोकस करो, आप ध्यान से देखना। अब आप पी क्यू लाइन और ए बी लाइन को देखिए, अगर ये 125 है, अभी हमने देखा था, ये एंगल कितना होगा, this angle will be 55। Already we have seen co interior angles, ऊपर वाला पार्ट, ठीक है, और, और नीचे अगर आप अब पी क्यू और सी डी में ध्यान दीजिए, अगर ये 35 है तो this angle will also be 35। Alternate angles, यहां पर कौन सी प्रॉपर्टी लगी, ऑल्टरनेट एंगल्स, ये ऑल्टरनेट एंगल्स हैं, ऑल्टरनेट एंगल्स आर सेम। यहां पर कौन सी प्रॉपर्टी लगी, co interior angles, sum of co interior angles is equal to 180। ये, ये, ये प्रीवियस क्वेश्चन में भी हमने करा था, ठीक है। तो ये 55 आ गया और ये 35 आ गया। एक्स क्या होगा, दोनों का sum, so x angle will be 55 degree plus 35 degree and it will going to give you 90 degree. Very good, बहुत अच्छे। तो थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन किया बस, we have done a little construction. एक, एक लाइन खींची parallel to A B and C D, जिसको हमने पी क्यू नाम, नाम दिया, ठीक है, and then we have applied property. Okay, very good, ठीक है। So 90 is the right answer, B is the right answer, 90।